दोस्तों आप सभी का स्वागत है Aman Techs यूट्यूब चैनल में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे system for pension administration Sparsh portal के बारे में। दोस्तों डिफेंस पेंशनर्स का डेटा जो है वो माइग्रेट किया जा रहा है स्पर्श पोर्टल पे। दोस्तों इससे पहले मैं आपको बता दूं कि स्पर्श क्या है और इससे आपको क्या बेनिफिट होगा। तो दोस्तों एक बार जब आपका पेंशन भुगतान स्पर्श पोर्टल में शुरू हो जाता है तो आपको पेंशन सीधे पीसीडीए से मिल जाती है। किसी भी शिकायत के मामले में आप इसे स्पर्श पोर्टल के माध्यम से ही अपनी खुद की यूज़र आईडी और पासवर्ड का उपयोग करके दर्ज कर सकते हैं, जिसे संभव न्यूनतम समय सीमा के भीतर उसका हल किया जाएगा। जिन भी डिफेंस पेंशनर्स का डेटा माइग्रेट किया जा रहा है तो उनके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे उन्हें एक एसएमएस भी रिसीव हो रहा है, जिसमें उन्हें स्पर्श पोर्टल पर लॉगिन करने के लिए यूजर नेम एंड उसी के साथ पासवर्ड भी दिया जा रहा है, जिससे कि वो स्पर्श पोर्टल पे लॉगिन कर सकते हैं। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूं कि कैसे आप स्पर्श पोर्टल पर लॉगिन कर सकते हैं और लॉगिन करने के बाद जो है किस तरीके से आपको अपना आइडेंटिफिकेशन करना है, लाइफ सर्टिफिकेट किस तरीके से आपको अपडेट करना है और भी जो ज़रूरी काम है जो कि आपको स्पर्श पोर्टल पर लॉगिन करने के बाद करने हैं वो हम आपको आगे आने वाली वीडियोस में बताने वाले हैं। इसलिए अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिए और साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर लीजिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों जिन भी डिफेंस पेंशन्स का डेटा माइग्रेट किया जा चुका है स्पर्श पोर्टल पे, तो यहाँ पे उनके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे उन्हें इस तरीके का एक मैसेज रिसीव हुआ होगा, जिसमें जो है कि उन्हें बताया गया है डियर नाइक एंड यहाँ पे your account has been created, your pension ID is. तो यहाँ पे आपकी पेंशन आईडी आपको देखने को मिल जाएगी एंड उसके बाद जो है आपको यहाँ पे दो ऑप्शंस मिलेंगे, यानी कि लॉगिन करने के लिए। उसके बाद आपको लॉगिन करने के लिए यहाँ पे दो मेथड्स बताए गए हैं। पहला ये है कि आप ऑनलाइन विजिट कर सकते हैं sparsh dot defence pension dot G O V dot in की साइट पे एंड ऑनलाइन ये आप काम कर सकते हैं। एंड सेकंड मेथड है कि आप अपने नियरेस्ट पेंशन सर्विस सेंटर में जाके भी ये काम करवा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे आपको ऊपर पेंशनर आईडी देखने को मिल जाएगी एंड यहाँ पे आप व्यू ऑल के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपको कंप्लीट मैसेज पढ़ने को मिल जाएगा। यहाँ पे आपका यूजर नेम और आपको पासवर्ड देखने को मिल जाएगा। एंड दोस्तों अगर आपको कुछ भी पूछना है या फिर कोई भी क्वेश्चन है तो यहाँ पे आपको कॉन्टैक्ट नंबर भी मिल जाता है। इस नंबर पे जो है आप सुबह के साढ़े नौ बजे से लेकर शाम के छः बजे तक आप यहाँ पे कॉल करके कुछ भी पूछ सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको भी ये मैसेज रिसीव हो चुका है, यानी कि आपको यूज़र नेम एंड पासवर्ड मिल चुका है, तो कैसे आपको यहाँ पे लॉगिन करना है सक्सेसफुली हम यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप आपको ऑनलाइन बताने वाले हैं। तो सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में या फिर लैपटॉप में क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। दोस्तों यहाँ पे मैं आपको लैपटॉप में करके दिखा रहा हूँ क्योंकि यहाँ से जो है देखने में एंड समझने में काफ़ी ज़्यादा आसान रहेगा और सेम काम जो है आप अपने मोबाइल में भी कर सकते हैं। दोस्तों आपको यहाँ पे गूगल में आना है और गूगल में आपको सिंपल टाइप करना है sparsh dot defence pension dot G O V dot in. जैसे ही आप ये सर्च करेंगे तो आप स्पर्श की ऑफिशियल साइट पे यहाँ पे पहुँच जाएंगे। आपको यहाँ पे इस तरीके का पेज देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आपको बहुत सारी सर्विसेज देखने को मिल जाएंगी जिन्हें कि आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। लेकिन सबसे पहले जो है आपको यहाँ पे लॉगिन करना है। लॉगिन करने के लिए यहाँ पे जो है आपको ऊपर लॉगिन का ऑप्शन मिलेगा। सिंपल आपको लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने यूज़र लॉगिन का पेज आएगा। यहाँ पे आपको अपना यूज़र नेम एंटर करना है। दोस्तों आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि आपको एसएमएस में जो पेंशनर आईडी यहाँ पे मिली है वो अलग है और यूज़र नेम जो है वो आपका अलग है। तो यहाँ पे जो है यूज़र नेम आपको एंटर करना है। तो चलिए अब हम यहाँ पे अपना यूज़र नेम एंटर कर लेते हैं। यूज़र नेम एंटर करने के बाद आपको पासवर्ड का ऑप्शन मिलेगा। आपको पासवर्ड में अपना पासवर्ड एंटर कर देना है। पासवर्ड दोस्तों आपको सही तरीके से एंटर करना है कि वो कैपिटल लेटर में है या फिर स्मॉल लेटर में है, तो वो आपको एंटर करना है। एंड यहाँ पे आप शो पासवर्ड के ऑप्शन पे क्लिक करके अपना पासवर्ड भी चेक कर सकते हैं, देख सकते हैं। एंड उसके बाद आपको I am not robot के ऑप्शन पे यहाँ पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे जैसे ही ग्रीन टिक लग जाएगी एंड उसके बाद आपको लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और आपको अब कुछ सेकेंड्स के लिए यहाँ पे वेट करना है। दोस्तों नेक्स्ट पेज हमारे सामने ओपन होगा चेंज पासवर्ड का। यहाँ पे आपको अपना करंट पासवर्ड एंटर करना है जो कि आपको एसएमएस के थ्रू रिसीव हुआ है। एंड दोस्तों उसके बाद जो है आप अपना न्यू पासवर्ड यहाँ पे क्रिएट कर लीजिए जो कि आप यहाँ पे फ्यूचर में भी यूज़ करेंगे। दोस्तों पासवर्ड आपको किस तरीके से अपना न्यू पासवर्ड जो है वो क्रिएट करना है उसके लिए आपको यहाँ पे पासवर्ड हिंट मिल जाएगा। उसमें जो है मिनिमम एट करेक्टर होने चाहिए एंड मैक्सिमम ट्वेल्व करेक्टर्स होने चाहिए and at least one lower case होना चाहिए एंड वन अपर केस होना चाहिए एंड उसी के साथ एटलीस्ट वन नंबर होना चाहिए एंड उसी के साथ at least one special character भी होना चाहिए। एंड पासवर्ड में आप स्पेस भी दे सकते हैं लेकिन स्टार्ट में एंड एंड में जो है आपको नहीं देनी है। एंड यहाँ पे जो है आपको कुछ स्पेशल करेक्टर्स यहाँ पे बताए गए हैं जो कि आपको यहाँ पे यूज़ नहीं करने हैं। तो दोस्तों चलिए अब हम यहाँ पे अपना करंट पासवर्ड एंटर कर लेते हैं जो कि हमें एसएमएस के थ्रू रिसीव हुआ है। अब चलिए अब हम अपनी मर्जी से यहाँ पे अपना न्यू पासवर्ड क्रिएट कर लेते हैं और कंफर्म पासवर्ड में भी एंटर कर देते हैं, जिससे कि जो हम यहाँ पे पासवर्ड सेट करेंगे उसी से फ्यूचर में जो है हम यहाँ पे स्पर्श पोर्टल पे लॉगिन कर पाएंगे अपना user name and password enter करके। तो चलिए अब हम यहाँ पे अपना न्यू पासवर्ड एंटर कर लेते हैं। दोस्तों स्ट्रॉन्ग पासवर्ड हमने यहाँ पे अपना न्यू क्रिएट कर लिया है और कंफर्म पासवर्ड में भी एंटर कर दिया है। अगर आपको स्ट्रॉन्ग पासवर्ड लगाना नहीं आ रहा है तो सिंपल जो है आप यहाँ पे इस तरीके से लगा सकते हैं कि अपना नेम और अपने नेम का फर्स्ट अल्फ़ाबेट जो है आपको कैपिटल में रखना है एंड उसके बाद आप एट the rate लगा दीजिए एंड उसके बाद जो है one two three four five आप जो भी नंबर आप लगाना चाहते हैं वो आप लगा सकते हैं। एंड इस तरीके से जो है आप अपना पासवर्ड क्रिएट कर लीजिए एंड उसके बाद जो है आप यहाँ पे शो करेक्टर्स के ऑप्शन पे क्लिक करके अपना पासवर्ड भी चेक कर सकते हैं, करंट पासवर्ड आपका क्या था एंड न्यू पासवर्ड जो है आपने क्या सेट किया है एंड उसके बाद आपको सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है।
और आपको कुछ सेकंड्स के लिए वेट करना है और आपका पासवर्ड सक्सेसफुली यहाँ पे चेंज हो जाएगा और यहाँ पे जो है आप लॉगिन हो जाएंगे। अब जो है आप यहाँ पे सर्विसेज को यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, जो भी आपको यहाँ पे सर्विसेज यूज़ करनी है। तो दोस्तों इस तरीके से आप Sparsh Defence Pension के पोर्टल पे यहाँ पे लॉगिन कर सकते हैं। एंड उसके बाद आपके सामने अलर्ट का ऑप्शन आएगा, the migrated data for your claim is presently available in read only mode. तो यहाँ पे जो है आपको सिंपल ओके के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। एंड उसके बाद आपको एक्नॉलेजमेंट देखने को मिलेगा, इसे आप जो है रीड कर सकते हैं, undertaking of refund of excess payment को। एंड यहाँ पे जो है आपको सिंपल नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। एंड उसके बाद आपको अपना डिक्लेरेशन जो है यहाँ पे सबमिट करना है। तो दोस्तों ये हम आपको आगे बताएंगे, लेकिन इस वीडियो में हमने आपको कंप्लीट प्रोसेस बताया है कि किस तरीके से जो है Sparsh Defence Pension portal पे यहाँ पे लॉगिन कर सकते हैं। I hope कि आपको अच्छे से समझ में आया होगा। दोस्तों अगर आपके मोबाइल पे आपको इस तरीके का मैसेज रिसीव नहीं हुआ है, यानी कि आपका यूज़र नेम एंड पासवर्ड जो है आपको नहीं मिला है, तो आपको जो है अपना मोबाइल नंबर जो है वो रजिस्टर कराना है, जो कि आपके पास प्रेजेंट टाइम में है और जो आपके आधार कार्ड से लिंक्ड है। तो वो मोबाइल नंबर जो है आपको यहाँ पे अपडेट कर देना है, जो कि प्रेजेंट टाइम में आपके पास है। तो वो मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे रजिस्टर कर देना है, जिससे कि जो मोबाइल नंबर आप यहाँ पे रजिस्टर करेंगे उस पर जो है आपको ये एसएमएस रिसीव हो पाए। दोस्तों यहाँ पे 30 नवंबर से पहले आपको लाइफ सर्टिफिकेट, अपना आइडेंटिफिकेशन कैसे सबमिट करना है उसके ऊपर हम आपके लिए आगे वीडियोस लाने वाले हैं। एंड और भी जो ज़रूरी काम है वो भी हम आपको आगे आने वाली वीडियोस में बताएंगे, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आगे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.